आज मुझे प्रॉमिस करके जाओ कि मैम अगर अभी इवन Half Yearly भी अच्छे नहीं हुए तो आगे मेहनत करेंगे, डरेंगे नहीं और अच्छे से ये जो टाइम बचा है इसको अच्छे से यूटिलाइज करें।
अगर Half Yearly एग्जाम देके डिसहार्टन हो गए हो या Half Yearly एग्जाम लेके ये सोच रहे हो कि चलो यार अब थोड़ा टाइम रेस्ट करेंगे फिर पढ़ेंगे, तो मैं आपको अलर्ट करने आई हूँ कि ये गलती नहीं करनी है। टारगेट हंड्रेड परसेंट लेके चलो। टारगेट जब ऊंचा रखोगे तो अगर मान लो उस टारगेट तक नहीं भी पहुंचे तो कहीं गिरोगे भी तो नाइंटीज़ के आसपास गिरोगे।
रिजल्ट तुम्हारा है तो हार्डवर्क भी तुम्हारा ही होगा। जितना ज्यादा अच्छा हार्डवर्क करोगे उतना ही तुम्हारा रिजल्ट चमकेगा।
Hello my lovely students, how are you all? This is Mansi, welcome back to the channel. So आज का सेशन मैं आई हूँ आप लोगों को थोड़ा सा मोटिवेट करना एंड अगर Half Yearly एग्जाम देके डिसहार्टन हो गए हो या Half Yearly एग्जाम लेके ये सोच रहे हो कि चलो यार अब थोड़ा टाइम रेस्ट करेंगे फिर पढ़ेंगे, तो मैं आपको अलर्ट करने आई हूँ कि ये गलती नहीं करनी हमें, ठीक है। सो, देखो बच्चे, अगर आपका टारगेट है 95 प्लस, मैं तो हमेशा कहती हूँ टारगेट हंड्रेड परसेंट लेके चलो। टारगेट जब ऊंचा रखोगे तो अगर मान लो उस टारगेट तक नहीं भी पहुंचे तो कहीं गिरोगे भी तो नाइंटीज़ के आसपास गिरोगे। अगर पहले कहीं टारगेट सोच रहे हो कि यार 75 प्लस आ जाए, डिस्टिंक्शन आ जाए, बहुत है, तो भैया फिर जब गिरोगे तो समझ लो फिफ्टीज में पहुंच जाओगे। तो always keep your target high. अब इतना हाई टारगेट रखने का मतलब ये नहीं कि हाँ सोच लिया हंड्रेड परसेंट लाएंगे लेकिन मेहनत फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट वाली हो रही है, वो फायदा नहीं है टारगेट रखने का। अगर टारगेट 95 प्लस लाने का है तो सबसे पहली चीज जो अभी आपको करनी है वो ये है बच्चे कि आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। मैक्स टू मैक्स नवंबर तक आपको अपना सिलेबस खत्म करना है, नवंबर एंड तक सिलेबस फिनिश कर देना। अगर आप लोग सीड बैच से पढ़ रहे हो तो नवंबर एंड तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। ऑल्सो कुछ चैप्टर्स कभी कभी मैं देखती हूँ कमेंट सेक्शन में, जैसे मैं कोई चैप्टर करा रही हूँ, आप उस टाइम पे कोई और चैप्टर करना चाहते हो, सो पुराने लेक्चर्स भी पढ़े हैं। अगर आपको लग रहा है सीड बैच में अगर ये चैप्टर नहीं हुआ तो आप मेरे चैनल पे पुराने लेक्चर्स भी देख सकते हो, ठीक है। अदरवाइज नवंबर एंड तक जो टारगेट मैं आपको दे रही हूँ वही टारगेट मेरे पास है। नवंबर एंड तक हम पूरा मैथ्स और साइंस का सिलेबस कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि उसके बाद ये दिसंबर, जैन, फेब, फेब में देखो मिड फेब से कुछ बच्चों के एग्जाम स्टार्ट हो जाते हैं, नहीं तो मार्च में तो फाइनली हो ही जाते हैं। सो दिसंबर, जैन और फेब हम रखेंगे रिवीजन का, जहां पे सिलेबस पूरा हो रखा है, हमें सिर्फ sample papers back to back करने हैं। सो ये तीन महीने अगर आपने रिवीजन के लिए रख लिए ना बच्चे, तो आपका 95 स्कोर कहीं नहीं गया। प्रॉब्लम क्या होती है कि जैन तक हम सिलेबस ही कर रहे होते हैं एंड इतने पीक टाइम पे आके ना 99% चांसेस होते हैं कि हम कहते हैं यार मैथ्स का ये चैप्टर छोड़ देते हैं, ऐसे भी चार पांच नंबर का ही है। कभी भी कोशिश करना, अभी आपके पास पूरा पूरा टाइम है, कोई भी चैप्टर मत पूछो यार, सारा सिलेबस करो। तुम्हें पता नहीं हो सकता तीन नंबर का जो चैप्टर छोड़ रहे हो वही उसमें पूरे मार्क्स ले आओ अगर वो चैप्टर कर लो, है ना। तो तीन तीन नंबर भी मैटर करता है, ये मत सोचना इसकी वेटेज तो चार पांच नंबर इस चैप्टर को छोड़ो। Every number, every single mark count, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो टारगेट क्या रखना है अभी के लिए, सिलेबस कंप्लीट करना है, छोड़ना कुछ नहीं है, हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट करना है and also by November end हम पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, ये टारगेट लेके चलना है आपने, ठीक है।
दूसरी चीज, अब जो बच्चे थोड़ा सा Half Yearly exam से डिसहार्टन हुए, तो देखो बेटा डिसहार्टन होने की जरूरत नहीं है, that was a reality check. अगर आपके एग्जाम्स अच्छे हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है, मतलब जिस पाथ पे हो बिल्कुल सही पाथ पे उस पे कंटिन्यू करो। अगर एग्जाम्स आपके अच्छे नहीं हुए, जैसा आपने सोचा था वैसे मार्क्स नहीं आए, तो आपको अपने अंदर गलतियां ढूंढनी है कि यहाँ वाली, यहाँ तक की जर्नी में मैंने क्या गलती करी है जो मैं आगे नहीं करूंगी या करूंगा, ठीक है। सो, मैं यहाँ पे दो गलतियां आपकी पॉइंट आउट कर सकती हूँ। वन is focus. अगर जो बच्चे फोकस के साथ पढ़ते हैं ना कि यार मेरा ये टारगेट है, मुझे ऐसे पढ़ना है, ऐसे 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 ऐसे, क्लैरिटी है उन्हें, सारी चीजें पता है, अगर आप फोकस से पढ़ रहे हो तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपकी एक्सपेक्टेशन से कम रिजल्ट आएगा। हमेशा जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हो उससे बेटर रिजल्ट ही होगा if you are focus. Focus रखना है हमें, जो पढ़ रहे हैं वहां पे ध्यान रखना है, डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करना है। हम यहाँ पढ़ भी रहे हैं, उधर डिस्ट्रैक्शंस भी साथ साथ ले रहे हैं, उसमें कभी भी एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं होंगी आपकी खुद की, ठीक है। उसके बाद प्रैक्टिस। देखो यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपकी बहुत हेल्प करता है पढ़ाई में। हमारे टाइम पे जब हम लोग टेंथ ट्वेल्थ के एग्जाम्स दे रहे थे तो हमारे पास यूट्यूब नहीं था, हमारे पास वही स्कूल टीचर्स और ट्यूशन टीचर्स थी या मेंटर्स थे जिनकी हम हेल्प ले सकते थे। बट अभी यूट्यूब is something जहाँ पे आपको लाइक आप ऐसे स्वाइप में टीचर चेंज, यार यहाँ से ये टॉपिक समझ है, ये इस टीचर से समझ है, ये समझ है, तो आपके पास इतने वास्ट ऑप्शन है। बट यहाँ पे एक ड्रॉबैक क्या है, इसका एक कॉन क्या है कि जब हम वीडियोस देखते हैं ना तो हमें लगता है सब समझ में आ रहा है, मैथ्स हो चाहे साइंस हो या एसएसटी हो, जब हम देख रहे होते हैं ना हमें लगता है यार ये तो बड़ा ईजी है, ये तो हो गया, ये क्वेश्चन तो बड़ा ईजी है, ये तो हो गया। लेकिन जब आप उसकी प्रैक्टिस करने बैठते हो तब आपको रियलाइज होगा कि आप कहाँ कहाँ अटक रहे हो। तो सिर्फ देखने से काम नहीं चलेगा, प्रैक्टिस करनी है, be it maths be it science, दोनों सब्जेक्ट में प्रैक्टिस जब तक नहीं करोगे बच्चे, आपको आप कहाँ स्टार्ट कर रहे हो ये नहीं पता चलेगा। उसके अलावा एक जो क्वेश्चन बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा आता है दिमाग में, that is, is NCERT enough. और देखो एट तक तो होता भी था ऐसे, एनसीईआरटी की जो बुक्स है हमारी या जो भी स्कूल बुक्स है उससे किया कंप्लीट हो गया। अगर आज से दो साल पहले कोई मुझसे ये क्वेश्चन पूछता क्या मैम एनसीईआरटी इनफ है, तो I would have said हाँ बेटा पूरा पेपर आपका एनसीईआरटी में से ही आता है। जैसे साइंस है तो चैप्टर के इन बिटवीन में जो चीजें हैं वो पूछी जाती है, तो पेपर एनसीईआरटी में से ही आता है। लेकिन अब एट प्रेजेंट अगर आप ये मेरे से पूछोगे तो बच्चे कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत ज्यादा वेटेज की है, क्योंकि अब सिर्फ रट्टाफिकेशन वाला काम नहीं चलता, अब हमें चाहिए कंसेप्ट क्लियरिटी, हमें चाहिए रीजनिंग। सो उसके लिए आपको एक अच्छी हेल्प बुक तो चाहिए ही है। And of course one shot book बहुत बच्चे ले चुके हैं एंड बहुत बच्चों के लिए हेल्पफुल रही है। सो, इस वन शॉट बुक में आपके पास सभी चीजें आपको सॉर्टेड मिल जाएंगी, आपके कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाएगी एंड जितने भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस है सब इसमें हो जाएंगे। So if you have your NCERT जिससे आप अच्छे से पढ़ रहे हो and this one shot book, सिर्फ ये दो चीजें आपके पास है तो you have a complete package. इसके अलावा नाइन्थ क्लास में तुम्हें और कहीं जाने की जरूरत है ही नहीं। एंड ऑल्सो इस ईयर इस बुक में मार्केट में आपको कोई ऐसी बुक नहीं मिलेगी जिसमें नाइन्थ क्लास के आपको पीवाईक्यूज मिलेंगे। सो यहाँ पे आपको इस बुक में पीवाईक्यूज भी मिल रहे हैं। पीवाईक्यूज मतलब आपके previous year question. PYQ एक आपको एक्सपीरियंस देता है कि देखो बेटा ये ये क्वेश्चन इस चैप्टर में इस तरह का क्वेश्चन बन के आया था पेपर में, इस चैप्टर का इसको इस तरह का 5 नंबर का क्वेश्चन बन के आया था, case state case based study question इस तरीके से आए थे। तो ये आपको एक एक्सपीरियंस देता है कि हाँ यार यहाँ पे क्वेश्चन आया हुआ तो चांसेस है मेरा भी ये क्वेश्चन आ जाए। तो पीवाईक्यूज आपको और किसी बुक में नहीं मिलेंगे, इस बुक में आपको चैप्टर वाइज पीवाईक्यूज मिल रहे हैं जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हो। And you can be 100% sure कि ये जो मैं टाइम इन्वेस्ट कर रही हूँ इन क्वेश्चंस में, ये क्वेश्चंस आ रखे हैं, मतलब ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसके अलावा सॉल्यूशंस आपको सारे मिलते हैं, एक्सप्लेनेशन स्टेप बाय स्टेप सब कुछ मिलता है। सो your NCERT, NCERT साथ लेके चलेंगे, you will see मेरे चैनल पे 90% आपको एनसीईआरटी का और कहीं से पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सब कुछ है, बी it chapter, उसके इंडेक्स क्वेश्चन हो, बैक एक्सरसाइज हो या मैथ्स की एक्सरसाइज हो, सारे क्वेश्चंस हमने कवर कर रखे हैं। तो पूरी एनसीईआरटी आपको चैनल पे मिल जाएगी and this one short book and you are sorted, ठीक है। अब आगे देखते हैं, आगे है बच्चे हमारे पास मोस्ट क्रूशियल टाइम। आप जरा सोचो, अभी तो आपके Half Yearly exam हुए, तो मैं ये वीडियो अभी क्यों बना रही हूँ, because ये टाइम है। पहला रीजन आपके पास, यार बहुत थक गए Half Yearly exam में, बड़ी मेहनत करी थी, अब पेपर अभी खत्म हुए, थोड़ा रेस्ट करेंगे। ये पहली गलती होगी कि आप उस रेस्ट के चक्कर में ये टाइम निकाल दोगे, ये इंपॉर्टेंट टाइम निकाल दोगे जहां आपको अपना सिलेबस ट्रेन की तरह भगाना है, वो टाइम आप निकाल दोगे। और दूसरा भाई इंडिया में रहते हैं हम एंड ये जो हमारा मंथ शुरू हो रहा है, this is basically समझ लो बड़ा ही फेस्टिव सा माहौल बन जाता है, मन ही नहीं करता पढ़ने का, घर में चहल पहल हो रखी है, अभी नवरात्रि स्टार्ट हो चुके हैं, then उसके बाद जी करवा चौथ आ जाएगा, लोगों में छठ पूजा है वो आ जाएगी, दिवाली आ जाएगी, भैया दूज आ जाएगी, एंड ये सारे हमारा जो मंथ है ना पूरा फेस्टिवल्स में निकल जाएगा, आप रियलाइज भी नहीं करोगे। एंड जब आँख खुलेगी तो लगेगा अरे नवंबर आ गया, मैम ने तो कहा था नवंबर में पूरा सिलेबस करना है, अब एक महीने में सब कुछ कैसे किया जाए। सो, बेटा please this is the most crucial time, इसको प्लीज वेस्ट मत करना। मैं ये नहीं कह रही कि आप सेलिब्रेट मत करो, बिल्कुल अपने आप को आइसोलेट कर दो और एक कमरे में बैठे रहो, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोल रही। मैं सिर्फ बोल रही हूँ कि दोनों चीजों का बैलेंस लेके चलो। ऐसा नहीं कि कुछ सेलिब्रेट नहीं कर रहे और ऐसा नहीं कि कुछ पढ़ नहीं रहे, थोड़ी सी पढ़ाई करो, थोड़ा सा सेलिब्रेशन करो, दोनों का मिक्सचर लेके चलो। और अगर लगता है कि मिक्सचर नहीं कर सकते, नहीं बैलेंस होगा, तो एक साल यार मत सेलिब्रेट करो, कोई बात नहीं, ये पढ़ाई का टाइम वापस नहीं आएगा, ठीक है। तो मेक श्योर कि ये क्रूशियल टाइम आप वेस्ट नहीं करोगे। The only motive जो इस टाइम पे वीडियो डालने का है वो ये कि बच्चे ये महीना अपना वेस्ट ना कर दें, ठीक है। आगे at the end I would just say बच्चे जो हम रिजल्ट की वो सोचते हैं ना कि रिजल्ट अच्छा क्यों नहीं है, रिजल्ट कैसा आएगा, सिंपल सी बात है बेटा, रिजल्ट तुम्हारा है तो हार्डवर्क भी तुम्हारा ही होगा। जितना ज्यादा अच्छा हार्डवर्क करोगे उतना ही तुम्हारा रिजल्ट चमकेगा। ऐसा नहीं है वी आर जस्ट मेंटर्स जो आपको गाइडेंस दे सकते हैं कि देखो बेटा ये टाइम वेस्ट मत करो, इस पाथ पे चलो, लेकिन चलना किस स्पीड से चलना है, चलना है या नहीं चलना, वो हमेशा आपका डिसीजन रहेगा। हम लोग सिर्फ 10 मिनट आके यहाँ पे बोल सकते हैं कि बेटा ऐसे कर लो, बेटा प्लीज टाइम वेस्ट मत करना, बेटा ये बेटा वो, लेकिन अगर आप खुद के लिए सीरियस नहीं होगे बच्चे तो रिजल्ट अच्छा नहीं दिखेगा, ठीक है। तो प्लीज मेक अ प्रॉमिस, आज मुझे प्रॉमिस करके जाओ कि मैम अगर अभी इवन Half Yearly भी अच्छे नहीं हुए तो आगे मेहनत करेंगे, डरेंगे नहीं और अच्छे से ये जो टाइम बचा है इसको अच्छे से यूटिलाइज करेंगे। आई होप आपको मेरी सारी बातें समझ में आई होंगी and do let me know in the comment section session कैसा था, और मुझे प्रॉमिस करके जाना कि हाँ मैम हम अच्छे से पढ़ेंगे और अच्छे मार्क्स लेके आएंगे। ओके, तो thank you so much for watching. I see you all in the next video. Also अगर बुक आपने अभी तक परचेज नहीं करी तो इट्स हाई टाइम, नीचे मैं लिंक दे दूंगी, डिस्काउंटेड लिंक है वो, डिस्काउंटेड लिंक से आप अपनी वन शॉट बुक परचेज कर सकते हैं। So I see you all in the next video. Bye bye for now.